Hello everyone, welcome to PKP. आज की क्लास में हम देखेंगे ग्रह। इससे पहले वाली क्लास में हमने देखा था सन वगैरह के बारे में, ठीक है। बाकी आप जानते ही हो, सारी क्लासेस आपने अटेंड कर रखी होंगी, ठीक है। तो आज हम देखते हैं ग्रह, ठीक है, जिसमें हम बात करेंगे प्लैनेट की कि कौन-कौन से ग्रह हैं, ठीक है। और यहाँ से आपका हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। इसमें जितने भी ग्रह हैं उनसे रिलेटेड कम से कम दो से तीन क्वेश्चन हर एक ग्रह के इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और कोई एक या दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। एसएससी और रेलवे के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी अदर एग्जाम में यूपीएससी या फिर और भी एग्जाम है जो यूपीपीएससी होता है, जो पीसीएस के एग्जाम होते हैं, वहाँ भी यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आज हम देख लेते हैं ग्रह और देखते हैं क्या है ये ग्रह, ठीक है। तो पहला जो पॉइंट है आपका, जो सूर्य की परिक्रमा करता हो और जिसके पास, जिसके आसपास खगोलीय पिंडों की भीड़भाड़ ना हो और अपने अक्ष पर ही घूर्णन तथा परिक्रमण करता हो, इस आधार पर दो हज़ार छह में वैज्ञानिकों ने आठ ग्रहों को मान्यता दी है, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब देख लेते हैं ग्रह के बारे में थोड़ी और सी बात, ठीक है। ग्रह और जो ग्रह का बेसिक प्रॉपर्टी ये है कि इनके पास अपना प्रकाश और उष्मा नहीं होता है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। जबकि तारों के पास जो होता है उनका प्रकाश और उष्मा उनके पास दोनों होती है, ठीक है। जो ग्रह होते हैं ये तारों के प्रकाश से ही प्रज्वलित होते हैं, उन्हीं के प्रकाश से ये दीप्तिमान होते हैं, दिखाई देते हैं। और इनके पास उष्मा नहीं होती है, इनके पास उष्मा कहाँ से आती है? तारों से ही आती है। और थोड़ी सी बात मैं आपको बता देना चाहूँगा कि दो हज़ार छह में, ठीक है, सन दो हज़ार छह में हुआ क्या कि प्राग, जिसको आप चेक गणराज्य जानते हो, ठीक है, उसमें क्या हुआ, वैज्ञानिकों का एक सम्मेलन हुआ जिसमें यह तय किया गया कि ग्रह क्या है, ठीक है। तो उसकी कुछ विशेषताएं बताई गई ग्रह के बारे में। तो पहली विशेषता प्राग, जो प्राग में हुआ था, चेक गणराज्य में जो मीटिंग हुई थी वैज्ञानिकों की, ठीक है, उसमें पहली प्रॉपर्टी ये थी कि जो सूर्य की परिक्रमा करता हो, ठीक है। मतलब ग्रह क्या हो सकता है, जो सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा करता हो, घूमता हो, चक्कर लगाता हो। इतनी बात आपको समझ में आ गई। सेकंड पॉइंट और क्या हो सकता है, जिसके आसपास खगोलीय पिंडों की भीड़ भाड़ ना हो, जो कि यहाँ पे आपने लिखा ही है, ठीक है, देख रखा होगा, ठीक है। और क्या देखना है, ये अपने अक्ष पर घूर्णन और परिक्रमण क्या हो, अपने अक्ष पर घूर्णन या परिक्रमण करते हों, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई हो आ, होगी, ठीक है। और क्या देखना है, अंडाकार आकृमित आकृति में हो, ठीक है, मीन्स दीर्घवृत्ताकार जिसे आप बोल सकते हो, अंडाकार बोले तो ये है आपका दीर्घवृत्ताकार, इस शेप में होनी चाहिए, ठीक है। जबकि और एक पॉइंट आप ध्यान रख लो कि इसी प्रॉपर्टी को फॉलो नहीं किया था, एक ग्रह था जिसका नाम था पहले प्लूटो, ठीक है। प्लूटो को इसी वजह से उसको बाहर निकाल दिया गया था, क्योंकि वो क्या कर रहा था, वरुण की और बृहस्पति के कक्षा में प्रवेश करता था, मतलब कहीं ना कहीं दो ग्रहों में ये प्रवेश कर जाता था, ठीक है। इसी चक्कर से इसको निकाल दिया गया। प्लूटो दो हज़ार तीन यूबी तीन सौ तेरह, जिसको सिरस के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है, ये बौने ग्रह में आता था, इसीलिए इसको बाहर कर दिया गया। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। और एक चीज़ ध्यान रखना, जो प्लैनेट है, ठीक है, ये जो वर्ड है, जो प्लैनेट है, ये वर्ड प्लैनेटाई से बना है। किससे बना है?
प्लेने, ठीक है, टाई, प्लेनेटाई से बना है, जिसका मतलब होता है परिभ्रम के परिभ्रम, मतलब एक तरीके से चारों ओर घूमने वाला, ठीक है, जिसका मतलब क्या हो जाता है, चारों ओर घूमने वाला, मतलब ग्रह का मतलब ही हो जाता है कि चारों ओर घूमने वाला, ठीक है। तो जो चीज़ें चारों ओर घूमती हैं वो ग्रह हो सकती हैं, लेकिन किसके, सन के या फिर किसी ना किसी, मतलब मैं बात कर रहा हूँ बेसिकली सूर्य के चारों तरफ जो दीर्घवृत्ताकार कक्षा में गति करते हैं उन्हें ग्रह की श्रेणी में रखा जाता है। बाकी प्रॉपर्टीज में मैंने, मैंने डिस्कस कर ली, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ आंतरिक ग्रह होते हैं और कुछ, अ, आपके होते हैं बाह्यतम ग्रह, ठीक है। तो जैसे अब मैं आपको एक पहले डायग्राम से दिखाऊंगा, ये आपका मान लो क्या है, सन है, ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ गई। सन से समझ लो ये रोशनी निकलती है, ठीक है, मतलब ये सन हो गया, इतनी बात समझ में आ गई। तो मैं दो पार्ट में डिवाइड करता हूँ, ठीक है। एक तो एक साइड लिखूंगा आंतरिक ग्रह, ठीक है, जो हम आगे पढ़ने वाले हैं, आंतरिक ग्रह, और इस साइड में क्या लिखूंगा, बाह्य ग्रह, ठीक है, क्या लिखूंगा, बाह्य ग्रह। तो जो आंतरिक ग्रह होते हैं ये पहली चीज़ तो किससे बने होते हैं ये भी ध्यान रखना है आपको, ठोस चट्टानों से बने होते हैं, जबकि जो बाह्य ग्रह होते हैं ये गैसों से मिलके बने होते हैं। अब जो आंतरिक ग्रह में आएंगे वो कौन-कौन से आएंगे, बुध आएंगे, ठीक है, आंतरिक ग्रह में आपके बुध, शुक्र, ठीक है, पृथ्वी, मंगल, ये कितने किस में आएंगे, आंतरिक ग्रह में आएंगे। इतनी बात आपको ध्यान में रखनी है। जबकि जो बाह्यतम ग्रह होगा उसमें आपका बृहस्पति आएगा, ठीक है, जुपिटर, शनि आएगा, सैटर्न, ठीक है, अरुण और वरुण, ठीक है, यूरेनस एंड वीनस। इतनी बात आपको समझ में, यूरेनस एंड नेपच्यून, ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब देखो इसमें आंतरिक ग्रह में जो पहला ग्रह है, हमने क्या बताया आंतरिक ग्रह में, ये पहली चीज़ तो छोटे ग्रह होते हैं, ठीक है, आंतरिक ग्रह जो होते हैं वो छोटे होते हैं, ठोस चट्टानों से मिलकर बने होते हैं, जबकि बाह्य ग्रह किससे बने होते हैं, गैसों से। ये पॉइंट आपको बिल्कुल भूलना नहीं है। अब इसमें हमने कौन-कौन से एग्जाम्पल बताए, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ गया। मरकरी, वीनस और अर्थ एंड मार्स, ये चार ग्रह होते हैं जो आंतरिक ग्रह होते हैं, ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आई। अब देखो सबसे पहला जो हम बात करते हैं बुध के बारे में बात करते हैं। यहाँ से क्वेश्चंस कुछ इंपॉर्टेंट हैं वो लिखे गए हैं। ये सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह है, सबसे पहला पॉइंट, मतलब सूर्य के सबसे पास जो है वो क्या है, बुध है, ठीक है। उसके बाद क्या है, शुक्र है, फिर आगे हम बात करते रहेंगे। अच्छा, इतनी बात आपको समझ में आ गई। दूसरा पॉइंट है, ये सबसे छोटा ग्रह है, इसका कोई उपग्रह नहीं है, ये पॉइंट भी ध्यान रखना है। ये देखने में चंद्रमा जैसा लगता है, इसे सूर्य की परिक्रमा करने में कम दिन लगते हैं। कितने दिन लगते हैं, अट्ठासी दिन केवल लगते हैं। इतनी बात भी आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी।
ठीक, अब नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट आपका क्या हो जाता है, शुक्र, ठीक है, वीनस, ठीक है। जो शुक्र है इसमें से इंपॉर्टेंट है काफ़ी कुछ। ये पृथ्वी का सबसे निकटतम ग्रह है, क्योंकि अब देखो इस साइड आपका सन था, उसके बाद आपका क्या था, मरकरी था, बुध था, उसके बाद आपका वीनस है, शुक्र है, उसके बाद आपका अर्थ हो जाता है और इधर आपका मार्स हो जाता है। इतनी बात आपको समझ में आ गई। मतलब बुध, बुध के बगल में क्या है, पृथ्वी ही तो है भाई। तो इसीलिए मैं क्या बोल रहा हूँ कि यह पृथ्वी का सबसे निकटतम ग्रह है और सबसे चमकीला ग्रह होता है, ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है। इसे पृथ्वी की जुड़वा बहन या फिर पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है। इसे सौंदर्य का देवता भी कहा जाता है, भोर का तारा भी कहा जाता है, सांझ का तारा भी कहा जाता है। और यूरोपवासी जो होते हैं वो इसकी पूजा भी करते हैं और इसका भी उपग्रह नहीं होता है। इतनी बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। और एक पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि इसको जो पूरी परिक मतलब सूर्य की जो परि सूर्य की जो परिक्रमा करता है वो कितना समय लेता है, तो ये 224 दिन लेता है, ठीक है, 224 दिन। और अगर एग्जैक्ट डेटा की मैं बात करूँ तो 7 घंटे, ठीक है, 224 दिन 7 घंटे का समय लेता है पूरी परिक्रमा करने में, ठीक है। और एक चीज़ ध्यान रखना है, इसमें सी ओ टू की मात्रा अधिक है, इस ग्रह में कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा पाया जाता है, ये बात भी ध्यान में रखना है। मतलब सी ओ टू इसमें बहुत ज़्यादा पाई जाती है, ये मतलब कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक। इतना पॉइंट आपको शायद क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं हम, क्या है हमारा पृथ्वी, जहाँ पे हम रह रहे हैं, तो इसमें काफ़ी कुछ आपको ध्यान से समझना है, ठीक है। पहली चीज़ तो इसे नीला ग्रह कहते हैं, ठीक है, ये आप जानते ही हो। क्यों नीला ग्रह कहते हैं, क्योंकि इसके 2/3 हिस्से पर क्या है, पानी है, और यह अपना संपूर्ण प्रकाश और उष्मा सूर्य से प्राप्त करती है। ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है, जो कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट है मैं आपको बता देता हूँ। अब देखो पहला पॉइंट यहाँ पे लिखा है, यह एकमात्र ग्रह है जिस पर जीवन संभव है, ठीक है। आकार में यह पांचवां बड़ा ग्रह है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अभी मैं आपको ट्रिक से लर्न करा दूंगा कि आकार से इंटरनल और एक्सटर्नल में बाकी चीज़ें भी मैं आपको अलग से बता दूंगा। अभी इतना जितना बताऊं उतना समझते चलना है आपको। पृथ्वी अपने अक्ष पर 23 डिग्री झुकी हुई है और 66 डिग्री का कोण बनाती है। तो यहाँ पे 23.5 आप बोल सकते हो, कितना 23.5 जो एग्जैक्ट वैल्यू है, और यहाँ पे कितना साढ़े छाछठ, ठीक है, साढ़े छाछठ डिग्री, ठीक है, का कोण बनाती है। पृथ्वी दो तरीके से गति करती है, एक तो घूर्णन और दूसरा परिक्रमण। घूर्णन मतलब अपने ही अक्ष पे और परिक्रमण मतलब सूर्य की परिक्रमा करना, दोनों तरीके से, ठीक है। अच्छा, एक पॉइंट और ध्यान रखना, घूर्णन के कारण दिन तथा रात होते हैं, जो कि 24 घंटे में पृथ्वी एक बार घूर्णन कर लेती है, इसीलिए क्या होता है 12 घंटे दिन और 12 घंटे रात होती है, ठीक है। जबकि ये थोड़ा सा कम ज़्यादा भी होता रहता है अकॉर्डिंग टू द सूर्य के प्रकाश की कितना हमारे पृथ्वी पर कितनी पोस्ट कितने प्लेस पे पहुंच रहा है। नेक्स्ट आपका परिक्रमण कर, के कारण मौसम बदलता है और सूर्य की एक परिक्रमा करने में तीन सौ दिन और छः घंटे लगते हैं, ठीक है, तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे लगते हैं। इसीलिए क्या होता है कि जब छः छः घंटे करके चार दिन, मतलब चार साल हो में छः छः घंटे करके बढ़ा तो एक दिन पूरा बढ़ जाता है, इसीलिए एक लीप ईयर आता है जिसमें हम कितने दिन लेते हैं, तीन सौ छाछठ दिन लेते हैं। इतनी बात भी आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। और एक पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला क्या पॉइंट है आपका, पृथ्वी को भूआभ भी कहा जाता है, ठीक है। पृथ्वी को भूआभ भी कहा जाता है क्योंकि ये ध्रुवों पर थोड़ी सी चिपटी है, ठीक है, चिपटी है बिल्कुल। भू भू आभ का अर्थ होता है पृथ्वी के समान आकार, पृथ्वी का समान आकार। समान आकार मीन्स एक तरीके से आप बोल सकते हो कि हर प्लेस पे इसका जो आकार है वो क्या है, समान है, इसीलिए क्या बोला गया, इसे भू आभ बोला गया। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह क्या है, चंद्रमा है, ठीक है। और एक पॉइंट आपको ध्यान रखनी है कि पृथ्वी तथा चंद्रमा के जो बीच की दूरी है वो कितना है, तीन लाख चौरासी हजार चार सौ किलोमीटर है, ठीक है। इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट पॉइंट देखो आप क्या है, पृथ्वी को नीला ग्रह कहते हैं, मैंने शुरू में ही बताया, क्योंकि इसके दो बटे तीन भाग मीन्स आप बोल सकते हो कितना, लगभग दो बटे तीन का बोले तो छाछठ सही दो बटे तीन है ना, मतलब एक तरीके से साढ़े छाछठ के आसपास, ठीक है, छाछठ दशमलव छः छः परसेंट क्या है, पानी है, ठीक है। शुक्र और अरुण को छोड़कर अन्य सभी ग्रह पश्चिम से पूरब की ओर परिक्रमा करते हैं, ठीक है। सूर्य और अरुण ध्यान रखना मीन्स, ठीक है, शुक्र, वीनस, ठीक है, और आप बोल सकते हो अरुण और, ठीक है, शुक्र और अरुण, ठीक है, ये दोनों क्या हैं, ये पश्चिम से पूरब गति करते हैं, बाकी सब ग्रह क्या करते हैं, पूरब से पश्चिम की ओर करते हैं, ठीक। नेक्स्ट आपका है सूर्य तथा अरुण पर सूर्योदय पश्चिम से तथा अन्य ग्रहों पर, कॉमन सी चीज़ें हैं, ठीक है। जब सारे ग्रह पे, बाकी सारे ग्रह पे सूर्य पूरब की ओर होता है, क्योंकि बाकी सारे में हमारी पृथ्वी भी आ जाती है, हमारे पृथ्वी पर सूर्य पूर्व की ओर से निकलता है, तो उसकी गति क्या है, पूर्व से पश्चिम है, इसीलिए, ठीक है। जबकि यहाँ पे सॉरी पश्चिम से पूरब है, जबकि ये शुक्र और क्या है, अरुण, ये क्या है, ये सारे के सारे क्या करते हैं, पर पश्चिम से पूरब की तरफ परिक्रमा करते हैं, इतनी बात, ठीक है, पूरब से पश्चिम की ओर, सॉरी, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आपका आ जाता है, चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह भी कहा जाता है। चंद्रमा को पृथ्वी की परिक्रमा करने में कितना दिन लगता है दोस्तों, सत्ताईस दिन आठ घंटे लगता है। इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अब नेक्स्ट आपका जो ग्रह है, ठीक है, उसको पढ़ते हैं। और एक पॉइंट और ध्यान रखना, पृथ्वी सौरमंडल का सबसे अद्भुत ग्रह है, ठीक है। और जो चंद्रमा की अगर हम बात कर लें तो चंद्रमा पर वायु और पानी दोनों ही नहीं है, वहाँ पे क्या है फिर पर्वत, मैदान, गड्ढे, ठीक है, ये सब हैं जो कि पूर्णिमा के दिन दिखते भी हैं। और एक पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि जो नील आर्मस्ट्रांग थे वो पहले व्यक्ति थे, ठीक है, नील, ठीक है, नील आर्मस्ट्रांग जो थे वो पहले व्यक्ति थे जो चंद्रमा पर गए थे। और वो चंद्रमा पर जा जो गए थे वो किस कितनी तारीख को, तो इक्कीस जुलाई कितनी तारीख को? 1969, ठीक है। इनके बारे में तो आप जानते ही होंगे, नील आर्मस्ट्रांग के बारे में, ठीक है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। इतना बात क्लियर हो गया होगा, ठीक। अब नेक्स्ट बात करते हैं एक सौर वर्ष में कितने दिन होते हैं। तो एक सौर वर्ष में 365 दिन, 5 घंटे, 48 मिनट और 56 सेकंड होते हैं। ये पॉइंट भी थोड़ा सा आपको अलग से याद करके रखना है। जो एक सौर वर्ष होता है इसमें कितना दिन होता है? तो 365 दिन, है ना, 5 घंटा और 48 मिनट और 56 सेकंड होता है। ये पॉइंट आपको इतनी सी बात तो शायद क्लियर हो गई होगी, ठीक है। इसको हम लगभग कितना, इसीलिए अभी तक कितना बोला था हमने, लगभग 365 दिन 6 घंटे करके बोला था, ठीक है। और देखो, यदि पृथ्वी परिक्रमा ना करती, ठीक है, अगर पृथ्वी परिक्रमा ना करते तो मौसम और जलवायु में कोई अंतर ना होता, ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो ऐसे ही और भी कुछ पॉइंट ये भी ध्यान रखना, जो हमारे पृथ्वी पे पा-, जल पाया जाता है, ठीक है, जो जल पाया जाता है इसमें क्या होता है, 97.2% जो भाग होता है वो महासागर के जल के रूप में विद्यमान है हमारे देश में। मतलब जितना भी हमारा पानी है पृथ्वी पर पाया जाने वाला, ठीक है, उसमें कितना है, 97.2%। ये कहाँ से पाया जा रहा है? ये महासागर से पाया जाता है, ठीक है। और क्या है, पॉइंट जीरो परसेंट, पॉइंट, जो जीरो मतलब कुल जल का पॉइंट जीरो थ्री परसेंट जो है वही जल पानी पीने योग्य है, मतलब पीने योग्य है, ठीक है। तो इतना ही पानी पीने, पीने योग्य है, इसीलिए हम कहते हैं कि सेव द वाटर, ठीक है, पानी को सुरक, मतलब पानी को बचाओ, ठीक है, पानी वेस्ट मत करो, नहीं तो पानी तो पृथ-, पृथ्वी के ज़मीन से ज़्यादा है, तो फिर पानी बचाने की बात क्यों करते हैं हम, क्यों कर, इसलिए कर रहे हैं कि ये समझ लो कि आप क्या बोल सकते हो कि, अ, एक हज़ार रुपये में सिर्फ तीन रुपये है ना, एक हज़ार रुपये में सिर्फ तीन रुपये ही काम का है, ऐसे समझो आपकी। जैसे एक हज़ार बूंद है तो तीन बूंद ही उसमें पानी पीने योग्य है, बाकी कितना है, बाकी वेस्ट है, ठीक है, तो ऐसे कह सकते हो। अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ देखते हैं। अब हम बात करेंगे किसके, मंगल की, ठीक है। मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है। इसके दो उपग्रह हैं जिसके नाम आपको क्या याद रखना है, फोबोस और डीमोस। आप कैसे याद रख सकते हो, मोमोस खाए हो ना आप, ठीक है, मोमोस, ठीक है, तो मोमोस जब आप खाते हो तो समझ लो ऐसे ही मोमोस नाम से मंगल, मंगल में कोई भी ऑप्शन दिखे कि मंगल के ग्रह पर पाए जाने वाले उपग्रह कौन से हैं, ऑप्शन में दिखे फीबोस, डीमोस, ठीक है, बाकी ज्ञानी मीडे करके, ठीक है, और भी जो उपग्रह हैं कुछ भी नाम लिख दिया जा सकता है। तो उसमें से आपको क्या बताना है, मोमोस से नाम ऐसे मिलता जुलता आपको ध्यान रखना, एक तो फोबोस और दूसरा डीमोस, ठीक है, बस मोमोस याद रहेगा तो आपका काम हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, आपका जो सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी, उसका क्या नाम है, ओलिपस मैसी नाम है, ठीक है। जो सौरमंडल का सबसे, अ, बड़ा ज्वालामुखी है उसका क्या नाम है, ओलिपस मैसी नाम है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव करते हैं, देखें तो देखते हैं क्या है। सौरमंडल का सबसे ऊंचा पर्वत निक्स ओलंपिया इसी पर स्थित है। नेक्स्ट आपका आ जाता है निक्स ओलंपिया, समझ रहे हो ना, मंगल, मंगल पर है। ठीक है, क्या है, एक पर्वत जिसका नाम क्या है, निक्स ओलंपिया, सबसे ऊंचा पर्वत, हिमालय से भी ऊंचा। पृथ्वी के बाद मंगल पर ही मा, मानव जीवन संभव है क्योंकि यहाँ वायुमंडल पाया जाता है। ठीक है, ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है। उपरोक्त चारों ग्रह आंतरिक ग्रह हैं, इससे ऊपर जितने हमने बात की है वो सारे के सारे ग्रह क्या हैं, आंतरिक हैं। अब बात करेंगे बाह्य की, उससे पहले आपको मैं कुछ पॉइंट और बता देता हूँ। ठीक है, जो आपका मंगल है, ठीक है, जो आपका मंगल है वो क्या है कि अपने अक्ष पर 25 डिग्री झुका हुआ है, अपने अक्ष पर पच्चीस डिग्री झुका है। ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ गई। तथा पैंसठ डिग्री का, पैंसठ डिग्री का कोण बनाता है। ये पॉइंट आपको अलग से नोट करके रखने हैं। ठीक है, इसे लाल ग्रह क्यों कहा जाता है, तो इसके लाल ग्रह इसलिए कहा जाता है कि इस पे आयरन ऑक्साइड पाया जाता है। ठीक है, एफ ई, ठीक है, आयरन ऑक्साइड इसी पे पाया जाता है। आयरन ऑक्साइड क्या होता है, लाल कलर का होता है, इसीलिए इसे लाल ग्रह बोल सकते हैं हम। ठीक है, इसमें मानव जीवन के लिए कुछ अनुकूल दशाएं हैं, इसीलिए इसे हम नेक्स्ट, अ, मतलब प्रियोरिटी में देख रहे हैं कि हो सकता है आगे जीवन मंगल हो सकता है, इस मंगल पे पॉसिबल हो सकता है। ठीक है, और इसे जो सूर्य की परिक्रमा करने में जो समय लगता है वो कितना दिन लगता है, मतलब सूर्य की जो परिक्रमा करता है मंगल वो कितने दिन में लगता है, छः सौ सतासी दिन में। ठीक है, इतने दिन में ये सूर्य की परिक्रमा कर लेता है। ठीक है, इतनी बात आपको ध्यान में रखनी है। अब बात करते हैं हम बाह्य ग्रह की। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है आपका बाह्य ग्रह। ये गैसों के बने होते हैं, शुरू में ही मैंने आपको बता दिया। इनके चारों ओर छल्ले हैं, गैस के छल्ले हैं। ठीक है, ये छल्ले विभिन्न पदार्थों के असंख्य छोटे-छोटे पिंडों से बने हैं। ठीक है, मतलब ऐसे पट्टियों टाइप में हैं जो इनसे अटैच्ड हैं। ठीक है, बहुत ही हॉट होते हैं, पहली चीज़ ये भी। ठीक है, पृथ्वी से, अ, इन्हें शक्तिशाली कहा जाता है। ठीक है, और इन्हें दूरबीन से देखा जा सकता है। ठीक है, ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है। दूरबीन की खोज किसने की थी, ये भी बताया मैंने, गैलीलियो ने की है। तो अब देखते हैं सबसे पहले बृहस्पति के बारे में। ठीक है, सौरमंडल का सबसे बड़ा, बड़ा ग्रह होता है, पहला पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। इसे सूर्य की परिक्रमा करने में बारह, बारह साल सोलह, ठीक है, अ, ये बारह साल लगते हैं, जबकि यहाँ पे उपग्रह का नाम गलत लिखा हुआ है, इसको आप करेक्ट कर लेना। ठीक है, सोलह उपग्रह नहीं है, इसके पास जो उपग्रह हैं वो कितने हैं, सेवेंटी नाइन उपग्रह हैं, जो कि नए हैं, अप-, अपडेटेड हैं अभी। ठीक है, इससे पहले कुछ बुक में इस पे तिरसठ भी लिखा है, सिक्सटी थ्री। ठीक है, तो आपको क्या ध्यान रखना है, इसके कितने उपग्रह हैं, सेवेंटी नाइन उपग्रह हैं, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। ठीक है, और इसके उपग्रह का जो सबसे बड़ा उपग्रह है उसका नाम भी पूछा जाता है, तो बृहस्पति का सबसे बड़ा उपग्रह क्या है, गैनीमीड। ठीक है, ज्ञानी मिडे, ठीक है, इसका उपग्रह है, सबसे बड़ा उपग्रह, ठीक है, उप उपग्रह, ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। और और भी इसके उपग्रह हैं जिनका नाम क्या है, आयो, यूरोपा, ठीक है, ये इसी के उपग्रह हैं। बहुत है, सेवेंटी नाइन का नाम नहीं लिख सकते हम ना, तो आपको कुछ ऐसे सबसे पहले गैनीमीडे तो बिल्कुल भूलना नहीं है, कैलिस्टो, ठीक है, कैलिस्टो, ठीक, और इत, बस इतना एनफ होगा। और क्या देख लेते हैं कि जो बृहस्पति का द्रव्यमान है वो सूर्य के द्रव्यमान का हजारवां भाग है। मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हो कि जैसे हज़ार किलो का अगर सूर्य होगा, ठीक है, तो बृहस्पति कितने किलो का होगा, एक किलो का होगा, मतलब one by thousand of the mass of the sun, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी, जो आपको कुछ अलग से पॉइंट हमने बताए हैं। इस पर वलय है, वलय मतलब वही छल्ले, है ना, इतनी बात भी आपको क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम शनि की। इसका आकार में दूसरा बड़ा ग्रह है ये, ठीक है, सबसे बड़ा क्या है, बृहस्पति। इसके उपग्रह का नाम बिल्कुल ध्यान रखना गैनीमीडे। अब बात करते हैं शनि, ठीक है, दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। इसके चारों ओर आप एक अधिक वलय हैं, ठीक है, ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। और बात करते हैं, इसको भी पहले गैलीलियो ने ही देखा था, ठीक है। इसके जो उपग्रह हैं यहाँ पे भी आप करेक्ट कर लेना, यहाँ पे थोड़ा सा इनकरेक्ट लिखा गया है, ठीक, ये बात ध्यान रखना है आपको। यहाँ पे तीस की जगह क्या लिखना है आपको, कितना लिखना है, सिक्सटी टू लिखना है, ठीक है। जो सिक्सटी टू है टोटल इसके उपग्रह हैं, जिसके जिसमें क्या है, तिरपन के तो नाम है, ठीक है, तिरपन के नाम है, तिरपन को नाम से जाना जाता है, इनके नाम है कुछ, ठीक है, वो आपको ध्यान नहीं रखना है, बस आपको ध्यान रखना है। और जो तेरह हैं वो अभी बेनाम हैं, ठीक है, इतनी बात आपको क्लियर रखनी है, ठीक। नेक्स्ट आपकी बात कर तिरपन, और यहाँ पे फिर जुड़ जाएगा आपका नेक्स्ट जो तेरह है, पहले दस थे अब तो शायद तेरह हो गए हैं, तो यहाँ पे तेरह हो जाएगा, तो यहाँ पे बढ़ जाएगी संख्या इनकी, कितनी हो जाएगी फिर छाछठ हो जाएगी नेक्स्ट, ठीक। इतनी भी बात आपको क्लियर हो गई होगी। और देख लेते हैं, इसे सबसे पहली बार गैलीलियो ने देखा था। और ये भी देखना है कि जो शनि का कलर है वो क्या है, पीला होता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आरआरबी एनटीपीसी में पूछे जा सकते हैं ऐसे क्वेश्चंस, जबकि एएलपी में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है ऑलरेडी, ठीक है। इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। एक पॉइंट और आपको ध्यान में रखना है कि ये जो सूर्य की परिक्रमा करता है जो शनि, वो कितना दिन लगाता है सूर्य के परिक्रमा करने में, ये लगाता है उनतीस साल छः महीने, उनतीस साल सिक्स मंथ, ठीक, इतने पॉइंट आपको ध्यान में बहुत अच्छे से रखने हैं। ठीक है, कलर इनको ध्यान में रखना है, समय याद रखना है इनका, ठीक है, और उपग्रह याद रखना है कि बासठ तिरसठ थे और अब बढ़ गए हैं। ठीक, अब बात करते हैं शनि की, ओ सॉरी शनि तो हो गया आपका। नेक्स्ट बात करते हैं हम किसकी, अरुण की। ठीक है, इसे लेटा हुआ ग्रह भी बोल सकते हैं। ठीक है, इसके चारों ओर वलय होते हैं और इसके उपग्रह की संख्या जो है वो यहाँ पे सत्ताईस करना, थोड़ा सा डेटा इन इधर उधर हो गया है, इसकी वजह से इसमें इन करेक्शन करना पड़ रहा है, तो ये ध्यान रखना है। इसके जो उपग्रह हैं कितने हैं, सत्ताईस हैं। ठीक, अब देखो इसको पहली बार ना ब्रिटिश भूवैज्ञानिक हर्शेल ने देखा था इस ग्रह को, अरुण को, जिसको आप अंग्रेजी में यूरेनस बोलते हो। ठीक है, और इसके चारों ओर नौ वलय हैं, जिसमें से अल्फा बीटा गामा और डेल्टा भी हैं। ठीक है, कितने वलय हैं इसके चारों तरफ, नौ वलय हैं। ठीक है, मतलब छल्ले कितने हैं, नौ हैं। ठीक है, जिसमें अल्फा बीटा गामा है, ऐसे करके और भी हैं, डेल्टा। ठीक, और इसे लेटा ग्रह बोलते हैं। और इसका जो कलर होता है ना, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसका रंग। ठीक है, तो इसका रंग क्या हो जाता है, हरा। ठीक, ग्रीन। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई होगी। शुक्र और अरुण ऐसे दो ग्रह हैं जो पूरब से पश्चिम की ओर घूमते हैं, पहले भी मैंने आपको बताया। और इन दोनों पर सूर्योदय पश्चिम की तरफ होता है और सूर्यास्त कहाँ होगा, पूर्व की तरफ होगा। और बाकी ग्रह पे सूर्योदय कहाँ होगा, पूर्व की तरफ होगा, और सूर्यास्त क्या होगा, पश्चिम की तरफ। और एक पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, इसको जो परिक्रमा करने में जो समय लगता है, ठीक है, जो सूर्य की परिक्रमा करने में जो समय लगता है वो कितने दिन का लगता है, चौरासी साल का लगता है, काफ़ी लंबा समय होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम, कौन सा ग्रह आ जाएगा आपका, वरुण, जिसको बोलते हो नेपच्यून। ठीक है, अब इसकी जो खोज थी वो कौन की थी, एक खगोल शास्त्री थे जिनका नाम था जॉन गाले। ठीक है, क्या नाम था, जॉन। ठीक है, उन्होंने इसकी खोज की थी। ठीक है, और इसका जो कलर बताया था पेल ब्लू बताया था, मतलब नीला। ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। और ये सबसे अधिक दूरी, मतलब सूर्य से सबसे अधिक दूरी पर है, क्योंकि सबसे बाहर बाहरी ग्रह है और सबसे लास्ट में है वरुण। ठीक है, और ये हरे रंग का दिखाई देता है। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा आप करेक्ट कर लेना, यहाँ पे आप पेल ब्लू कर लेना, ठीक है, नीला। ठीक है, क्योंकि इसमें मीथेन गैस की मात्रा होती है। ठीक है, क्या होती है इस पे, मीथेन की मात्रा होती है, मीथेन पाई जाती है, इसीलिए इसका जो कलर होता है वो क्या होता है, पेल ब्लू होता है, मतलब एक तरीके से बोल सकते हो हल्का नीला। ठीक है, मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है, सी एच फोर होता है, ये गैस इस पे पाई जाती है। ठीक है, इसलिए इसका कलर क्या होता है, पेल ब्लू होता है। और इसको जो समय लगता है कंप्लीट करने में, सूर्य का परिक्रमा करने में कितना लगता है, एक सौ चौंसठ साल एक सौ चौंसठ ईयर प्लस में आठ मंथ का समय लगता है। इतनी बात आपको ध्यान में रखनी है बिल्कुल फटाफट, ठीक है। अब कुछ और भी पॉइंट देख लेते हैं ग्रह के अलावा, आपको देख लेते हैं। जैसे आपका आ जाता है खगोलीय पिंड, है ना, खगोलीय पिंड सेलेस्टियल बॉडी। क्या होता है, सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती हैं उन्हें खगोलीय पिंड बोला जाता है, ठीक है। मीन्स क्या बोल सकते हो आप, खगोलीय पिंड का मतलब ये बोल सकते हो कि जो आसमान में चमकती हैं और सूर्य के समान ही चमकती हैं देखने में, ठीक है। तो सूर्य, चंद्रमा, ये सब चीज़ें जो आसमान में चमकती हैं वो क्या होती हैं, पिंड में आती हैं, खगोलीय पिंड सेलेस्टियल बॉडी में आती हैं। अच्छा, और भी एक पॉइंट देख लेते हैं, asteroid के बारे में बहुत जानते हो, अभी आप चर्चा में भी था, ठीक है। तो एक क्षुद्र ग्रह होता है, इसका हिंदी में क्या मतलब होता है, क्षुद्र ग्रह। ऐसे छोटे पिंड जो सूर्य का चक्कर लगाते हैं लेकिन ये मंगल तथा बृहस्पति के बीच में पाए जाते हैं, उन्हें क्षुद्र ग्रह बोलते हैं, ठीक है। और ये ग्रह अन्य ग्रहों से टकरा कर या टूट कर निकलते हैं, ठीक है। मतलब एक तरीके से ग्रहों की टक्कर से ये निकलते हैं, टूट जाते हैं, तो ये चक्कर लगाते हैं और मंगल और बृहस्पति के बीच में ये पाए जाते हैं। इतना पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक। अब और भी कुछ पॉइंट हैं देखते हैं। उल, उल्का पिंड है ना, उल्का पिंड, मेट्रॉइड्स, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़ों को क्या बोला जाता है, उल्का पिंड। ये पॉइंट आपको ध्यान में साथ में और रखना है। नेक्स्ट आप देख लेते हो नक्षत्र मंडल क्या होता है, तो तारों के विभिन्न समूह द्वारा बनाई गई विभिन्न आकृतियों को नक्षत्र मंडल कहा जाता है। जैसे आपको क्या ध्यान रखना है, अरसा मेजर, बिग बियर, ठीक है, भी एक नक्षत्र मंडल है। और सप्तऋषि तारा समूह जो आप आसमान में देखते हो ना, सात तारे एक साथ ही दिखते हैं आसपास, तो उसे सप्तऋषि बोलते हो। इसी नक्षत्र मंडल का भाग है जो सात तारों का समूह है। नेक्स्ट आपको क्या ध्यान रखना है, ध्रुव तारा ये प्राचीन काल में दिशा का निर्धारण करता था और ये तारा हमेशा उत्तर दिशा को निर्धारित करता है, ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट आप देख सकते हो धूमकेतु, जिसको कॉमेट्स बोलते हो। सौरमंडल के छोर पर बहुत छोटे-छोटे अरबों पिंड विद्यमान हैं जो कि धूमकेतु या पुच्छल तारे कहलाते हैं। धूमकेतु की पूंछ हमेशा सूर्य से दूर होती है, ठीक है, दूर होती दिखाई देती है। ये बात आपको ध्यान में साथ में रखनी है। कॉमेट्स क्या होते हैं क्लियर हो गया होगा आपको, ठीक है। नेक्स्ट आप देख सकते हो आकाशगंगा, लाखों तारों का समूह होता है आकाशगंगा, ठीक है। सौरमंडल इसका एक भाग है मात्र। आकाशगंगा की सबसे नज़दीकी मंदाकिनी जिसका नाम है देवयानी, मीन्स एंड्रोमेडा नाम दिया गया है, ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो आज की क्लास में हम इतना ही देखते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे उपग्रह, ठीक है, सैटेलाइट, जो कि जानते हो आप दो तरीके का होता है, एक नेचुरल और दूसरा मैन मेड या आर्टिफिशियल सैटेलाइट बोलते हो। तो उसके बारे में भी काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको क्लास पसंद आई होगी, समझ में आई होगी और ये काफ़ी ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में उपग्रह के साथ में, देखते रहिए, एंजॉय कीजिए, ठीक है। और अगर चैनल पसंद आता है, ठीक है, वीडियोज अच्छी लगती हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दिया जी, कर दिया करिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।